हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कक्षा 10 हिंदी काव्य का पहला चैप्टर यानी पद को एकदम अच्छे तरीके से पढ़ाने वाले हैं। साथ में हमने हैंड रिटन नोट्स भी लिए हैं, ठीक है, यानी कि पढ़ाएंगे प्लस साथ में आपको इसकी व्याख्या भी पूरी हम लिख करके आपको दिखाने वाले हैं, एक एक पद की व्याख्या को, ठीक है ना, कि बोर्ड एग्जाम में कैसे आपको लिखना है। पढ़ाने के साथ साथ आपको समझाएंगे पूरा, प्लस आपको एग्जाम में कैसे लिखना है वो भी आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक जुड़े रहें। यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम टोटल 5 पद को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। तो दोस्तों हम आ चुके हैं पद नंबर 1 पर। पहले इसको पढ़ते हैं, उसके बाद आपको पढ़ाते हैं, फिर हम इसको लिखना सिखाते हैं, ठीक है ना। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरि लंघे, अंधे को सब कछु दरसाई। बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई। सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदौ तिहि पाई, बार बार बंदौ तिहि पाई। देखो इसका मैं सबसे पहले आपको व्याख्या बताता हूँ, ठीक है ना। चरण कमल बंदौ हरिराई, यहाँ पर सूरदास जी इसमें क्या कर रहे हैं, भगवान श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना करते हुए क्या कहते हैं, कमल, कमल रूपी चरणों की, ठीक है ना। बंदव मतलब वंदना करते हुए, किसकी, भगवान श्री कृष्ण की। हरि राई, हरि राई मतलब राई मतलब राजा होता है, ठीक है ना, राई मतलब राजा, यानी कि श्री कृष्ण का जो है यहाँ पर एक राजा के रूप में वर्णन किया जा रहा है। तो क्या कहते हैं कि राजा श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों की वंदना करते हुए भगवान यहाँ पर सूरदास जी क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, जाकी कृपा पंगु गिरि लंघे, अंधे को सब कछु दर्शाई। क्या कहते हैं कि भैया इन चरणों का प्रभाव बहुत व्यापक है। कैसे व्यापक है, क्योंकि इनकी कृपा से, जाकी कृपा मतलब इन चरणों की कृपा से पंगु गिरि लंघे, पंगु मतलब होता है लंगड़ा व्यक्ति, ठीक है ना, पंगु मतलब लंगड़ा व्यक्ति, गिरी मतलब पर्वतों को लंघे मतलब लांघ लेता है यानी डांक लेता है। कहने का मतलब ये है कि इनकी कृपा से यानी इन चरणों की कृपा से लंगड़ा व्यक्ति जो है वो पर्वतों को लांघ लेता है। अंधे को सब कछु दर्शाई, अंधे को मतलब जो अंधा व्यक्ति होता है उसको सब कुछ दिखाई देने लगता है। बहिरो सुने यानी बहरा व्यक्ति फिर से सुनने लगता है। गूंग पुनि बोले मतलब गूंगा व्यक्ति फिर से बोलने लगता है। यानी इन चरणों का प्रभाव इतना ज़्यादा व्यापक है कि ये बहरा व्यक्ति फिर से सुनने लगता है, गूंगा व्यक्ति फिर से बोलने लगता है। और रंक चले सिर छत्र धराई मतलब जो गरीब लोग होते हैं वो सिर पर राजा का छत्र धारण करके चलने लगते हैं। छत्र मतलब जो राजा लोग धारण करते हैं, है ना, कि रंक चले सिर छत्र धराई मतलब रंक लोग, गरीब लोग अपने सिर पर राजा का छत्र धारण करके चलने लगते हैं, ठीक है ना। इन चरणों का इतना ज़्यादा प्रभाव व्यापक है। अंत में सूरदास जी कहते हैं कि सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदों तिहि पाई, यानी कि ऐसे दयालु भगवान श्री कृष्ण के चरणों की मैं बार बार वंदना करता हूँ। तिहि मतलब भगवान श्री कृष्ण के पाई मतलब पैरों की बार बार बंदव मतलब वंदना करता हूँ। स्वामी करुणा में मतलब दयाल, दयालु, ठीक है ना।
ऐसे दयालु भगवान श्री कृष्ण के चरणों की मैं बार बार वंदना करता हूँ। ये तो हो गया इसकी व्याख्या। अब चलिए देखते हैं इसको लिखना कैसे है, वो आपको दिखाते हैं। तो देखिए एग्जाम में अगर आपके ये पद नंबर एक आता है तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले ध्यान देना है। जैसे शुरू का दो शब्द है ना, शुरू का चरण कमल, तो चरण कमल ऐसे लिख देना है डैश डैश करके, लास्ट के दो शब्द यहाँ पर लिख देना है, ठीक है ना। उसके बाद इसका संदर्भ प्रसंग व्याख्या आपको लिखना है। तो संदर्भ कैसे लिखेंगे, देखो मैं एक बार ही संदर्भ बताऊंगा, ठीक है ना, बाकी सब जितने पद पढ़ाऊंगा उनमें पूर्ववत लिख दूंगा, ठीक है ना। यानी प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित, ठीक है ना, हिंदी पुस्तक के काव्य खंड में संकलित पद शीर्षक से अवतरित है, जिसके रचयिता सूरदास जी हैं। इस तरीके से आपको इसका संदर्भ लिख देना है। इन दोनों को हाईलाइटेड लिखना है कि किस पाठ से लिया गया है प्लस किसने लिखा है, ठीक है ना, ये चीज़ हाईलाइटेड होनी चाहिए। उसके बाद देखिए प्रसंग में क्या लिख देंगे कि भैया प्रस्तुत पंक्तियों में सूरदास जी ने भगवान श्री कृष्ण के चरणों की विशेषता का वर्णन किया है। उसके बाद देखो व्याख्या हम कैसे लिखेंगे। सूरदास जी कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के कमल रूपी चरणों का प्रभाव बहुत व्यापक है। देखिए कैसे लिखा लिखा जाएगा मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। इन चरणों की कृपा से लंगड़ा व्यक्ति पर्वत को लांघ लेता है तथा अंधे को सब कुछ दिखाई देने लगता है, बहरा व्यक्ति फिर से सुनने लगता है तथा गूंगा व्यक्ति फिर से बोलने लगता है, गरीब व्यक्ति राजा की तरह सिर पर छत्र धारण कर लेता है। सूरदास जी ऐसे दयालु प्रभु के चरणों की बार बार वंदना करते हैं। इस तरीके से बोर्ड एग्जाम में आपको इसकी व्याख्या लिख करके आना है, फुल में से फुल नंबर आपको मिलेगा। अब इसकी पीडीएफ भी हम आपको टेलीग्राम चैनल पर देंगे, अभी तक ज्वाइन नहीं किए हो तो लर्न विथ आरपी सर्च करके ज्वाइन कर लो। चलिए चलते हैं पद नंबर दो की तरफ। तो मित्रों हम आ चुके हैं पद नंबर दो पर। अविगत गति कछु कहत न आवे, ज्यों गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे। परम स्वाद सब ही सुनिरंतर अमित तोष उपजावे। मन बानी को अगम अगोचर सो जाने जो पावे। रूप रेख गुण जाति जुगत बिन निरालंब कित धावे। सब विधि अगम विचारहि तातय सूर सगुन पद गावे। अभिगत गति कछु कहत न आवे। सूरदास जी यहाँ पर अभिगत मतलब होता है निर्गुण ब्रह्म, यानी जहां तक जाया ना जा सके, ठीक है ना। अभिगत मतलब जहां तक जाया ना जा सके, कौन है वो? निर्गुण ब्रह्म, ठीक है ना। तो यहाँ पर निर्गुण ब्रह्म के बारे में सूरदास जी क्या कहते हैं कि भैया निर्गुण ब्रह्म की गति को कुछ कहा नहीं जा सकता, ठीक है ना, यानी उनकी शक्ति को, उनके पराक्रम को, उनकी गति के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। ज्यों गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही पावे। ज्यों मतलब जिस प्रकार गूंगा व्यक्ति मीठे फल के रस को, ठीक है ना, जैसे अगर कोई गूंगा व्यक्ति है, उसको आप कितना भी मीठा फल दे दें, वो उसका रस केवल अपनी आत्मा में चख सकता है, किसी को उसका बखान नहीं कर सकता कि भैया इस फल का रस किस तरीके का है। वो तो भैया गूंगा है, वो बोल तो पाएगा नहीं, तो कैसे किसी को बता सकता है कि इस फल का आनंद कैसा है। वैसे ही ज्यों गूंगा मीठे फल को रस को, यानी जिस प्रकार गूंगा व्यक्ति मीठे फल को रस को अंतर्गत ही भाव है, यानी केवल अपनी अंतरात्मा में समझ सकता है, अंतर्गत मतलब अंतरात्मा में ही भाव है मतलब समझ सकता है। परम स्वाद सब ही सुनिरंतर अमित तोष उपजावे। परम स्वाद मतलब उस फल का जो मुख्य स्वाद है, सब ही सुनिरंतर जो कि सबसे निराला होता है, ठीक है ना, जो फल का मुख्य स्वाद है जो कि सबसे निराला है, अमित तोष उपजावे जो कि उसके मन में अमृत की तरह उत्पन्न करता है, ठीक है ना। तोष मतलब बूंदे कह लो या थोड़ा बहुत पानी का नमनमी अंश, ठीक है ना। तो क्या कहते हैं, जो उसका मुख्य स्वाद है जो कि सबसे निराला होता है, जो उसके मन में आनंद उत्पन्न करता है, तोष का मतलब समझ लो आनंद, ठीक है ना, जो उसके मन में आनंद उत्पन्न करता है उसका जो रस है वो किसी को बता नहीं सकता भाई, केवल अपनी अंतरात्मा में ही समझ सकता है, ठीक है ना। उसका जो मुख्य स्वाद है जो सबसे निराला होता है उसका वर्णन वो किसी के साथ नहीं कर सकता। मन बाणी को अगम अगोचर सो जाने जो पावे। मन बाणी को अगम अगोचर, मन बाणी के यानी मन और वाणी के द्वारा उस निर्गुण ब्रह्म को हम लोग नहीं पा सकते हैं। अगम अगोचर, अगम मतलब जहाँ पर जाया नहीं जा सकता और अगोचर मतलब इंद्रियों से रहित, यानी बिना इंद्रियों के उसको हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। जो निर्गुण ब्रह्म है वो इंद्रियों रहित है भैया, उसका कोई आकार नहीं है, ना उसका रूप है कोई। अगोचर मतलब बिना इंद्रियों के, ठीक है ना। तो बिना इंद्रियों के है तो हम वहां तक कैसे जा सकते हैं, अगम है, निर्गुण ब्रह्म को कैसे प्राप्त कर सकते हैं। सो जाने जो पावे, जो उनको जानता है केवल वही उनको प्राप्त कर सकता है, ठीक है ना। रूप रेख गुण जाति जुगत बिन, रूप मतलब बिना किसी सौंदर्य के, बिना किसी रूप के, रेखा मतलब बिना किसी आकार के, गुण मतलब बिना किसी गुण के, जाति मतलब बिना किसी जाति के, जुगति मतलब बिना किसी युक्ति या उपाय के, बिना हम निरालंब कित धावे, यानी बिना सहारे के, निरालंब मतलब बिना सहारे के, कित मतलब किधर, धावे मतलब दौड़े उनको पाने के लिए, क्योंकि ना तो उनका कोई रूप है, ना आकार है, ना कोई गुण है उनका, ना कोई जाति है, ना कोई युक्ति है। इन सब के ना होने पर हम बेसहारा किधर दौड़े उनको पाने के लिए। सब विधि अगम विचारहि ताते सूर सगुन पद गावे। और अंत में सूरदास जी कहते हैं कि भैया ब्रह्म जो हैं हर प्रकार से, सब विधि मतलब अनेकों प्रकार से वो अगम हैं, उन तक नहीं पहुंचा जा सकता, यानी आप कितनी भी कोशिश कर लो उनको प्राप्त नहीं कर सकते हो। इसीलिए सूर सगुन पद गावें। इसीलिए सूरदास जी कहते हैं कि भैया मैं सगुण भक्ति के पद गाता हूँ, अर्थात भगवान श्री कृष्ण से रिलेटेड पद गाता हूँ, ताकि मुझे कुछ समय बाद उनके दर्शन हो सकें, ठीक है ना। निर्गुण ब्रह्म का दर्शन तो अगम है, बहुत ही मुश्किल है। तो चलिए मित्रों, इसको कैसे लिखेंगे एग्जाम में वो आपको बताते हैं।
तो देखो मित्रों, अगर एग्जाम में ये वाला पैसेज आता है तो शुरू के दो शब्द और अंत के दो शब्द लिखकर ऐसे डैश डैश कर देंगे, ठीक है ना। संदर्भ में मैंने जो आपको पहले में बताया है सेम वही यहाँ पर रहेगा। अब बार बार वही चीज़ मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है। संदर्भ आपको एग्जाम में पूर्ववत नहीं लिखना है, वहाँ पर जो पहले वाला है वो लिखना है, ठीक है ना। प्रसंग क्या लिखना है, प्रस्तुत पंक्तियों में सूरदास जी ने निर्गुण ब्रह्म की विशेषताओं के बारे में कहा है। अब क्या विशेषताएं हैं निर्गुण ब्रह्म की, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, लिखेंगे कैसे, चलिए व्याख्या देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिखा है कि सूरदास जी कहते हैं कि निर्गुण ब्रह्म के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि जिस प्रकार गूंगा व्यक्ति मीठे फल के आनंद को किसी को बता नहीं सकता, केवल अपनी अंतरात्मा में समझ सकता है, वैसे ही ब्रह्म की केवल अंतरात्मा में समझा जा सकता है। यानी ब्रह्म को केवल अंतरात्मा में आप अनुभव कर सकते हैं कि हाँ ब्रह्म कोई होता है, ठीक है ना। ब्रह्म मन और वाणी से अगम्य है और इंद्रियों के बिना उन्हें कैसे ढूंढा जा सकता है, उनको केवल जो जानता है वही पा सकता है, ठीक है ना। बिना किसी रूप और आकार, बिना किसी जाति और युक्ति के उन्हें खोजने के लिए हम किधर दौड़ें। सूरदास जी कहते हैं कि मैंने सब प्रकार से ब्रह्म को अगम्य समझ लिया है, इसलिए मैं सगुण भक्ति के पद गाता हूँ, ठीक है ना। चलिए मित्रों, चलते हैं हम पद नंबर तीन पर। तो मित्रों, हम आ चुके हैं पद नंबर तीन पर। किलकत कान्ह घुटुरु अनियावत, मणिमय कनक नंद के आंगन बिंब पकड़िबे धावत। कबहु निरख हरिया पुछाह को करिसौ पकरन चाहत। किलक हसत राजत द्वय दतिया पुनि पुनि तिहि अवगाहत। कनक भूमि पर कर पग छाया यह उपमा इक राजति। करि करि प्रतिबद प्रतिमनि वसुधा कमल बैठकी साजति। बाल दशा सुख निरखि जसोदा पुनि पुनि नंद बोलावती। अचरा तर लय ढाकी सूर के प्रभु को दूध पियावती। ठीक ना, देखो यहाँ पर सूरदास जी ने यहाँ पर बहुत ही अच्छा वर्णन किया है भगवान श्री कृष्ण की बाल्यावस्था का, ठीक है ना। तो भगवान श्री कृष्ण की बाल्यावस्था का वर्णन करते हुए सूरदास जी क्या कहते हैं भैया कि किलकत कान घुटुरुअन यावती। किलकत मतलब किलकारी मारते हुए, या ऐसे कह लो कि किलकते हुए, जो छोटे बच्चे होते हैं ना किलकारी मारते हैं, हंसते हैं, वैसे ही क्या कहते हैं कि भैया किलकते हुए कान मतलब भगवान श्री कृष्ण घुटुरुअन यावत मतलब घुटनों के बल चलते हुए आ रहे हैं। मणिमय कनक नंद के आंगन, कनक मतलब सोने के, मणिमय मतलब मणियों से युक्त, मणियों से युक्त सोने के नंद बाबा के आंगन में बिंब पकड़िवे धावत मतलब परछाई को पकड़ने के लिए दौड़ते हैं, ठीक है ना। बिंब मतलब बिंब पकड़वे धावत मतलब अपनी ही परछाई को पकड़ने के लिए दौड़ते हैं। कबहु निरख हरि आप उछाह को, कभी वो अपनी परछाई को देख करके कर सौ पकड़न चाहत, अपने हाथों से पकड़ना चाहते हैं। आप उछाह को मतलब अपनी परछाई को, कर सौ मतलब अपने हाथों से पकड़न चाहत मतलब पकड़ना चाहते हैं। किलक हंसत राजत द्वय दतियाँ पुनि पुनि तिहि अवगाहत, जब वो किलकारी मार के हंसते हैं तब उनके जो मुख से जो आगे के जो दो दांत हैं, द्वय दतियाँ मतलब आगे के जो दांत हैं ना, बहुत ज़्यादा सुशोभित होते हैं। वो पुनि पुनि तिहि अवगाहत, और वो बार बार अपने उन दांतों को पकड़ते हैं, ठीक है ना। कनक भूमि अवगाहत मतलब पकड़ते हैं, ठीक है ना। कनक भूमि पर कर पग छाया यह उपमा इक राजति। कनक भूमि मतलब सोने के इस आंगन पर, कनक भूमि मतलब सोने के इस आंगन पर, पर कर पग छाया, उनके पैरों की ये जो छाया है, उपमा एक राजत, और ये जो यह उपमा एक राजत मतलब यह बहुत ज़्यादा सुशोभित तो हो रहा है, ठीक है ना। यानी कि उनके पैरों की जो छाया है उस आंगन पर बहुत ज़्यादा सुशोभित तो हो रही है। करी करी प्रतिपद प्रतिमन वसुधा कमल बैठ की साजती। करी करी प्रतिपद प्रतिमन वसुधा, करी करी मतलब कर रही है या बार बार कर रही है, ठीक है ना। प्रतिपद मतलब उनके प्रत्येक पैरों पर जैसे जैसे वो चल रहे हैं, उनके पैर जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं, तो प्रत्येक पैरों पर प्रतिमण मतलब प्रत्येक मणि पर, वसुधा मतलब पृथ्वी, कमल बैठकी साजति, कमल बैठकी मतलब कमलासन, यानी कह लो कि कमल का बैठने का आसन, ठीक है ना। तो क्या कहते हैं कि जैसे जैसे वो आगे बढ़ते हैं तो वो जो पृथ्वी है, वहाँ की जो भूमि है, वो उनको कमल बैठकी साजत मतलब कमल का आसन लगाती है भगवान श्री कृष्ण के बैठने के लिए, आप बैठ जाइए, ठीक है ना। कमल का आसन वो लगाती है। यहाँ पर एक उपमा की गई है, ठीक है ना। रियल में तो लगाती नहीं होगी, लेकिन सूरदास जी ने इतना बढ़ा चढ़ा करके लिखा है, आप कह सकते हो उपमा है, अतिशयोक्ति है, ठीक है ना। बाल दशा सुख निरख जसोदा पुनि पुनि नंद बोलावत। बाल दशा मतलब उनके बचपन की अवस्था को देख करके यशोदा मैया बार बार नंद बाबा को बुलाती हैं, यानी कि उनकी दशा को दिखाने के लिए कि किस प्रकार वो कलाकारियाँ कर रहे हैं वहाँ पर, ठीक है ना। अचरा तर लय ढाकी सूर्य के प्रभु को दूध पियावती, और अपने आंचल के नीचे उनको ढक करके दूध पिला रही हैं, ठीक है ना। सूरदास जी ये यहाँ पर एक्सप्लेन करते हैं। अब इसको कैसे लिखेंगे चलिए भैया आपको बताते हैं। तो देखो मित्रों, अगर ये आपके बोर्ड एग्जाम में आता है तो शुरू के दो शब्द, अंत के दो शब्द ऐसे ही आपको लिख देना है भैया, ठीक है ना। उसके बाद संदर्भ में पूर्ववत प्रसंग क्या है इसका, प्रस्तुत पंक्तियों में सूरदास जी ने भगवान श्री कृष्ण की बाल्यावस्था का वर्णन किया है, ठीक है ना। यानी बचपन में वो कैसा क्या कलाकारियां करते थे उसका वर्णन यहाँ पर सूरदास जी ने किया है।
व्याख्या हेडिंग डाल देंगे, ठीक है ना। कैसे लिखेंगे व्याख्या, ध्यान से देखिए। सूरदास जी भगवान श्री कृष्ण की बाल्यावस्था का वर्णन करते हुए कहते हैं कि किलकारी मारते हुए भगवान श्री कृष्ण घुटने के बल चलते हुए आ रहे हैं, ठीक है ना। उसके बाद सोने की मणि युक्त नंद बाबा के आंगन में अपनी ही प्रतिबिंब पकड़ने के लिए दौड़ते हैं। किलकते समय उनके आगे के जो दो दांत हैं सुशोभित तो हो रहे हैं। श्री कृष्ण बार बार अपने दांतों को पकड़ते हैं, ठीक है ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो मित्रों आ चुके हैं नेक्स्ट पेज पर। नंद बाबा के आंगन में हाथ पैर की छाया अत्यधिक शोभायमान प्रतीत हो रही है। पृथ्वी भगवान श्री कृष्ण के पैरों के नीचे कमल का आसन सजाती है। उनकी दशा को देखकर यशोदा माता बार बार नंद बाबा को बुलाती हैं और अपने पुत्र को आंचल के नीचे ढक कर दूध पिलाती हैं, ठीक है ना। इतना आपको लिख देना है, पूरा नंबर मिलेगा मित्रों, दो नंबर में से आपका एक भी नंबर कटने वाला नहीं है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट पद की ओर। तो मित्रों हम आ चुके हैं पद नंबर चार की ओर। मैं अपनी सब गाय चरई हूँ, प्रात होत बल कै संग जई हूँ, तेरे कहे न रही हूँ। ग्वाल बाल गाइन के भीतर न कहूँ डर नहीं लागत, आज न सोऊं नंद दुहाई रैनी रहूँ गौ जागत। और ग्वाल सब गाय चरई हैं, मैं घर बैठे रही हूँ। सूर्य श्याम तुम सोई रहो, अब प्रात जान मैं दे हूँ। बहुत ही अच्छा पैसेज है, देखिएगा कैसे इसका अर्थ निकलेगा। भगवान श्री कृष्ण अपनी माता से जिद करते हुए कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि हे मैया मैं अपनी सभी गायों को चराऊंगा, हे मैया मैं अपनी सभी गायों को चराऊंगा, प्रात होत सुबह होते ही मैं बलदाऊ भैया के संग जाऊंगा, ठीक है ना। बल मतलब बलदाऊ भैया के संग जाऊंगा और तेरे कहे न रही हूँ, मैं आपके कहने से नहीं मानूंगा। ग्वाल बाल गाइन के भीतर, ग्वाल मतलब ग्वाल बालाओं के बीच और गैयों के संग वहाँ पर नैकहूँ डर नहीं लागत, एक भी डर नहीं लगता है। आज न सोऊं नंद दुहाई, मैं आज सारी रात नहीं सोऊंगा, रैन रहूँगा जागत, सारी रात जागता रहूँगा, मुझे नंद बाबा की कसम, ठीक है ना। और ग्वाल सब गाय चरई हैं, मैं घर बैठे रही हूँ। जितने भी ग्वाल हैं वो सब गाय चराते हैं, मैं घर बैठे रही हूँ, आखिर मैं घर में क्यों बैठा रहूँगा, ठीक है ना। सूर्य श्याम तुम सोई रहो, अब प्रात जान मैं दी हूँ। तब यशोदा माता जी क्या कहती हैं कि हे श्याम तुम सो जाओ, अब प्रात जान मैं दी हूँ, मैं सुबह होते ही आपको जाने दूंगी, यानी तनिक भी रोक नहीं लगाऊंगी कि आज आप गाय चराने मत जाइए, ठीक है ना। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन कैसे लिखेंगे मैं आपको बताता हूँ।
तो सबसे पहले आपको शुरू के दो शब्द और अंत के दो शब्द लिख के डैश डैश कर देना है, ठीक है ना। संदर्भ में पूर्ववत प्रसंग में प्रस्तुत पंक्तियों में भगवान श्री कृष्ण का मा, उनकी माता के साथ किए गए जिद का वर्णन है, ठीक है ना। व्याख्या क्या लिखेंगे? अपनी माता से जिद करते हुए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि माता, मैं अपनी सब गायों को चराऊंगा, सुबह होते ही मैं बलदाऊ भैया के साथ जाऊंगा और तुम्हारा कहा नहीं मानूंगा, ठीक है ना। ग्वाल बालाओं और गायों के संग कोई डर नहीं लगता है, नंद बाबा की कसम मैं आज सारी रात जागूंगा, जितने भी ग्वाल बाल हैं सब गाय चराते हैं, मैं घर में क्यों बैठा रहूं, ठीक है ना। देखो भैया यहाँ से पेन चुक गया था, ठीक है ना। उसके बाद देखो अंत में यशोदा मैया कहती हैं कि हे श्याम तुम सो जाओ, कल सुबह मैं तुम्हें जाने दूंगी, ठीक है ना। चलिए मित्रों चलते हैं अगले पद पर। तो मित्रों हम आ चुके हैं पद नंबर पाँच पर। मैया हों न चरई हों गाई, सिगरे ग्वाल गिरावत मोसो मेरे पाई पिराई, जौन पत्याही पूछी बलदाऊ ही अपनी सौह दिवाई, यह सुन माई जसोदा ग्वालिन गारी दे तिरिसाई, मैं पठवती अपने लरिका कौं आवे मन बहराई, सूर श्याम मेरो अति बालक मारत ताही रिंगाई। ये अगली लाइन है, अगले पेज में है, ठीक है ना। यहाँ पर मैया हों न चरई हो गाय, यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण अपनी माता से विनती करते हैं कि हे माता मैं गायों को नहीं चराऊंगा, थक गए एक ही दिन जा कर के, ठीक है ना। सिगरे ग्वाल घिरावत मोसो, सिगरे मतलब संपूर्ण, ग्वाल मतलब जितने भी ग्वाल लोग हैं, ग्वाला हैं, घिरावत मोसो मतलब गायों को मुझसे ही हरकाते हैं या कह लो मुझे ही गाय हाँकने के लिए भेजते हैं, ठीक है ना। मेरे पाई पिराए, मेरे पैर दर्द करने लगते हैं। जाओ ना पत्याही पूछ बलदाऊ, यदि तुम्हें विश्वास न हो तो पत्याही मतलब पूछो बलदाऊ भैया से, ठीक है ना। जाओ ना पत्याही, अगर पत्याही मतलब विश्वास ना हो, ठीक है ना। यदि आपको विश्वास ना हो तो पूछिए बलदाऊ भैया से, अपनी सौह दिवाई, उनको अपनी कसम खिला करके उनसे पूछिए। यह सुन माई जसोदा ग्वालिन गाली देत रिसाई, ठीक है ना। यह सुन करके यशोदा मैया ग्वालों को गाली देती हैं गुस्से में आकर के, ठीक है ना। मैं पठवती अपने लड़का को, मैं अपने लड़के को भेजती हूँ कि वो जाए और थोड़ा बहुत खेल फिर के मन जो है बहला आए, ठीक है ना। तो आगे क्या कहते हैं कि सूर श्याम मेरो अति बालक मारत ताही रिंगाई। सूरदास जी कहते हैं कि यशोदा मैया कहती हैं कि मेरा अत्यंत प्रिय बालक अर्थात भगवान श्री कृष्ण को ये जितने भी ग्वाल बालाएं हैं रिंगा रिंगा करके दौड़ा दौड़ा करके मारे डाल रहे हैं, ठीक है ना, उनको कष्ट पहुंचा रहे हैं, ठीक है ना। तो चलिए भैया इसका एक्सप्लेनेशन कैसे लिखना है हम आपको बताते हैं।
तो देखो मित्रों, शुरू में सबसे पहले ये शब्द लिख देना है और अंत में लिख देना है, बीच में डैश डैश कर देना है। संदर्भ पूर्ववत रहेगा, जैसा पद नंबर एक में मैंने बताया है, सभी जगह आपको वही लिख देना है, ठीक है ना। प्रसंग में प्रस्तुत पंक्ति में भगवान श्री कृष्ण का माता से की गई विनती का वर्णन है, ठीक है ना। व्याख्या में क्या लिखेंगे, श्री कृष्ण अपनी माता से कहते हैं कि मैया मैं अपनी गायों को नहीं चराऊंगा, सभी ग्वाल मुझे ही दौड़ाते हैं जिससे मेरे पैर में दर्द हो रहा है, ठीक है ना। यदि तुम्हें विश्वास ना हो तो बलदाऊ भैया को अपनी कसम दिलाकर पूछिए। श्री कृष्ण की ऐसी बातें सुनकर यशोदा मैया गुस्सा होकर के ग्वालों को गाली देती हैं और कहती हैं कि मैं अपने पुत्र का मन बहलाने के लिए भेजती हूँ तो सभी ग्वाल मेरे प्रिय श्री कृष्ण को दौड़ा कर मारे डाल रहे हैं, ठीक है ना, या कष्ट पहुंचा रहे हैं, इतना लिख सकते हो। तो ये इस वीडियो में केवल इतना ही हम आपको बताएंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो में हम बचे हुए जो कुछ भी हैं, छः आपके छः पद बचे हुए हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में पूरा करा देंगे। इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो Telegram channel learn with RP join कर लीजिए, वहाँ पर आपको पूरा हम आप अच्छे से दे देंगे पीडीएफ बना करके। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो।